तेईस लाख बच्चे जो है NEET का एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो रजिस्टर कर चुके हैं, यानी अब तक लगभग तेईस लाख बच्चे जो है NEET 2023 के लिए रजिस्टर कर चुके हैं। देखकर सुनकर बड़ा अचंभित हुए हैं, नहीं हुए? आपको बता दूं अब तक की हिस्ट्री में हाईएस्ट नंबर ऑफ रजिस्ट्रेशन है NEET के एग्जाम में। अब ये सुनकर आपका दिमाग इसलिए खराब होएगा, आप ये बोचे, कहेंगे कि सर इतने सारे बच्चे हैं तो कट ऑफ बहुत जबरदस्त जाएगी, है ना। लेकिन यस, क्या जाएगी, कैसे जाएगी, किस तरीके से जाएगी, वो सारी चीजें आज हम डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, तुझे अगर NEET क्रैक करना है, तुझे अगर अच्छी रैंक लानी है, तेरे को वाकई अपने नाम के आगे डॉक्टर लगाना है, तो तेरे को एक काम करना पड़ेगा, और वो क्या, तेरे को क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। कहां पर मिलेंगे, ध्यान से देख, इसी वीडियो में, ये जो अभी वीडियो चल रही है ना, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चैप्टर वाइज सारे क्वेश्चन है। तुमने कहा था ना कि सर दस हजार क्वेश्चन कैसे होंगे, ऐसे होंगे। क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करा रहा हूं ना क्लास में, हां सर करा रहे हो। होमवर्क दे रहा हूं ना क्लास में, हां दे रहे हो। तो प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस भी तो दूंगा ना, तो वो प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस आपको चैप्टर वाइज, ये देख पूरे अड़तीस के अड़तीस चैप्टर यहां पर दिए हुए। पादप जगत, पादप वृद्धि परिवर्तन, जैविक वर्गीकरण, जैव प्रौद्योगिकी, इसके अनुप्रयोग, ये सारे के सारे चैप्टर जो हैं ए टू जेड चैप्टर, सारे के सारे आपके बायो के सारे के सारे चैप्टर्स की ये लिंक है, है ना। आपने करना क्या है दोस्त, सर हमें और कुछ नहीं करना, हमें आज एक चैप्टर पढ़ना है या दो चैप्टर पढ़ना है। अब तो समय आ गया ज्यादा से ज्यादा रिवाइज करने का, फटाफट रिवाइज करिए अपना चैप्टर। और ये जो वीडियो है ना, एक काम करना, एक काम करना, इस वीडियो को एक काम करिएगा, अपने यूट्यूब पे स्टोर कर लीजिएगा, ये सेव कर लीजिएगा, है ना। ऑप्शन आता है ना वहां पे सेव करने का, सेव कर लीजिएगा, है ना। आपने सेव कर लिया, अब आप क्या करेंगे, आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने के लिए सबसे पहले एक बार फटाफट थ्योरी पढ़ ली आपने एनसीईआरटी की, हां सर पढ़ ली। अरे भैया ट्वेल्थ क्लास के तो सोलह चैप्टर के आपको मैं क्वेश्चंस करा चुका हूं ना, तो एक काम करो ट्वेल्थ के यहां से जितने भी चैप्टर उन सभी के क्वेश्चन देर धड़ाधड़ देर धड़ाधड़ अब तो लगाते जाओ यार, है ना। अब तो समय नहीं बचा है ना कि हाँ भाई one shot one shot one shot खेलते जाए। कितना वन शॉट वन शॉट खेलोगे भाई, है? कितना थ्योरी पढ़ोगे भाई, कि, कितनी बार। चलो रिवीजन होता है, थ्योरी बार बार थोड़ी ना पड़ी जाएगी। आपके पास नोट्स है, आपको नोट्स रिवाइज करने हैं ना। आपने शॉर्ट नोट्स बना रखे हो, नोट्स को देखिए, नोट्स को देखिए और फटाक से क्वेश्चन करिए। अब आप यहां पर भी भटके, चलो यहां पर थोड़ा सा पढ़ लें, यहां पर भी भटके, यहां पर थोड़ा सा पढ़, अरे क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना दोस्त। इस टाइम पर जिनके सिलेक्शन हो रहे हैं वो धड़ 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 लगे पड़े क्वेश्चन ही क्वेश्चंस में प्रैक्टिस करने में, वो अपने आप को परखने में लगे पड़े हैं कि हाँ भैया हमारी कमजोरी कहां पर है, कौन सा चैप्टर हमारा कमजोर है, उसमें लगे पड़े हैं। ऐसे नहीं है आज इसने बोला अच्छा ये चैप्टर पढ़ेंगे, आज इसने बोला ये चैप्टर पढ़ेंगे। अरे क्वेश्चन कर, प्रैक्टिस कर।
एक साल हो गया है आपको थ्योरी पढ़ते हुए, अब क्या करना है दोस्त? क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है ना। है? जरा सोचे कि युद्ध लड़ने जा रहा है, पूरे साल भर तूने तैयारी करी और लास्ट में कह रहा मैं थोड़ी और तैयारी करता हूं, थोड़ी और तैयारी कर रहा हूं। अरे लड़ने जब तक जाएगा नहीं तो पता कैसे लगेगा सामने वाला कैसे मौके देगा तुमको लड़ने के। तो यहां से लड़ाई जीती जाएगी। यहां पर क्वेश्चंस करिए, प्रैक्टिस करिए ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। आइए अब बात करते हैं, हमारे मुद्दे पर आते हैं, और वो ये है, क्या सर NEET 2023 का एग्जाम टफ होने वाला है? क्या सर मिनिमम मार्क्स कितने चाहिए? सर कट ऑफ कितनी जाएगी? सर 23 लाख बच्चे जो हैं उन्होंने रजिस्ट्रेशन किया है, तो क्या सर कट ऑफ ज्यादा जाएगी? है सर मेरे को मेरे, मेरे भाई एक बात बता, 23 के अगर ये 50 लाख भी हो जाएंगे, 23 लाख से अगर ये 50 लाख भी हो गए तो क्या 720 तो 720 ही नंबर रहेंगे ना किसी बच्चे के? हाईएस्ट तो नंबर 720 ही आएंगे ना, 730 तो नहीं ले आएगा ना। समझ रहा है ना? सिंपल सी बात है ना। यस I know कि यस, ये इस साल की हिस्ट्री में बोलूं कि अभी तक की हिस्ट्री में NEET में इतने ज्यादा रजिस्ट्रेशन नहीं हुए हैं। अब ऑब्वियस ही बात है यार, ये हमारी, हमारी, हम, हम ही तो रिस्पॉन्सिबल है, हम ह्यूमन पॉपुलेशन हमारी बढ़ाते जा रहे हैं यार। अभी चाइना फर्स्ट पे था, सेकंड पे इंडिया है, अभी देखना कुछ सालों में इंडिया फर्स्ट पे भी। अरे हम सेकंड नंबर पर रह नहीं सकते भाई साहब, हमको फर्स्ट आना है यार, हमको हर साल फर्स्ट आना है। इस साल 23 लाख है, अगले साल देखिएगा 25 लाख है, फिर देखिएगा धीरे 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 करते करते हम कंपटीशन बढ़ रहा है। I know कंपटीशन बढ़ रहा है, लेकिन एक बात यह भी तो समझो कि 50 परसेंटाइल NEET के एग्जाम में जो 50 परसेंटाइल जो होती है वो कितने पर आ जाती है, उसका कट ऑफ कितना होता है? लगभग 130, 150, 170 मार्क्स के आसपास होता है। यानी इस चीज को समझो कि मेरे भाई 50% से भी ज्यादा, लगभग 50 टू 60% ऐसे बच्चे हैं जिनके मार्क्स NEET में कितने हैं, कितने मार्क्स है? 150, 170, 180। समझ रहा है विनोद? समझ रहा है इस चीज को अच्छे से समझ कि अगर 23 लाख बच्चे एग्जाम देने वाले हैं तो उन 23 लाख में से लगभग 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 साढ़े ग्यारह लाख से 12 लाख ऐसे बच्चे होंगे, मानना ऐसे बच्चे होंगे जिनके मार्क्स 100 से 200 की रेंज में होंगे। समझना इस चीज को, और कुछ भी नहीं मिलने वाला उसमें। क्यों अब ऐसे बच्चे ऐसे क्यों हैं? क्योंकि देखिए सीधा ट्वेल्थ के बाद आ गए हैं एग्जाम देने, स्कूल के टीचर्स ने बोल दिया या ट्यूशंस के टीचर्स ने बोल दिया या कोचिंग के टीचर्स ने बोल दिया NEET का एग्जाम दे, पता कैसे लगेगा। और वैसी बात है, हर टीचर यही बोलता है कि भाई एग्जाम दे, तैयारी नहीं है फिर भी एग्जाम तो दे ही रहे ना। और ये तो मैंडेटरी हो ही गया है कि अगर आप किसी अच्छे कॉलेज में जाते हैं, मान लो आपको आ, कोई किसी भी स्ट्रीम में जाना है, तो NEET वहां पर अब असेंशियल हो चुका है। आपको अगर प्राइवेट mbbs करनी है या प्राइवेट कोई सी भी डिग्री लेनी है, है ना, तो उसके लिए NEET मैंडेटरी है, NEET का एग्जाम देना जरूरी है।
कल ही एक बच्चे ने फोन किया, सर हमको प्राइवेट mbbs करना है, हमको तो बस 150 मार्क्स चाहिए। तो ऐसे बच्चे आएँगे ना एग्जाम देने के लिए। तो इस चीज को समझिए, आपका रियल कंपटीशन जो है वो लगभग लगभग ये जो 10 लाख कैटेगरी है ये तो खत्म, 100 से 200 के मार्क्स के बीच की ये 10 लाख बच्चे जो है ये तो इनसे तो है ही नहीं आपका कंपटीशन। आपका रियल कंपटीशन कितने बच्चों से है, आपका वास्तविक आपका कंपटीशन जो है वो मात्र और मात्र 2 से 2.5 लाख बच्चों में। 1 लाख के अराउंड आपकी सीटें हैं, जिसमें से प्राइवेट भी हैं, गवर्नमेंट भी है, है ना। आपका रियल कंपटीशन जो है वो 2 से 2.5 लाख बच्चों के बीच में ही है, समझ रहा है। और अब कट ऑफ ज्यादा जाएगी कम जाएगी, तो मेरे भाई सबसे पहली चीज आपने घबराना नहीं है। क्या नहीं करना आपने, घबराना नहीं है, टेंशन नहीं लेनी है इस चीज को सुनकर। 23 लाख बच्चे देने वाले, हमारा क्या होगा सर जी, ये नहीं करना है, है ना। छाती नहीं पीटनी है अपनी कि सर हमारा क्या होगा, हम टेंशन में आ गए हैं, हमारे मार्क्स नहीं आ रहे हैं, हमारा क्या होगा। जो कुछ होएगा मंजूर खुदा होएगा और बहुत कुछ बढ़िया ही होएगा। पहली बात तो ये है ना, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। टेंशन जो है जस्ट वो क्या है, एक मलाई की तरह है जो आपके चाय के प्याले पर आ जाती है ना। एक कप में चाय जब आप रख देते हो तो मलाई आ जाती है ना, वो मलाई टेंशन ही तो होती है। आपको उस टेंशन को हटाना है और फिर पी जाना है चाय को, सक्सेस को हजम कर जाना है। समझ में आया? तो अपनी उन टेंशन्स को साइड में हटाइए, है ना। ये नहीं करना कि सर कैसे होएगा, किस तरीके से होएगा, कहां होएगा। और जो ये कर रहे हैं ना उनका नहीं होएगा, उन होएगा उन्हीं का ही जो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, जो ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, जो ज्यादा से ज्यादा सवालों को लगाएँगे, उन्हीं का ही होएगा, ठीक है। सो लास्ट में जाते जाते मैं सिंपल सी बात बोलकर जा रहा हूं यार, देख ना, मोटिवेशन मोटिवेशन अब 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 कोई मोटिवेशन काम नहीं करेगा, अब सिर्फ एक ही चीज काम करेगी और वो यही है कि आपको मेहनत करनी है, आपको दिन रात एक करना है। क्वेश्चंस की प्रैक्टिस मैं आपको करा ही रहा हूं, जो आप जानते ही हैं, अभी तक ट्वेल्थ के करा दिए थे, अभी इलेवेंथ के कराने हैं, है ना। तो इलेवेंथ के चैप्टर वाइज क्वेश्चंस मैं आपसे करा रहा हूं। फिर इसके बाद जब ट्वेल्थ के हो गए, इलेवेंथ के हो गए, फिर इसके बाद मैं क्या कराऊंगा आप जानते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराऊंगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराने के बाद में फिर मैं कंप्लीट इलेवेंथ का टेस्ट लूंगा, फिर कंप्लीट ट्वेल्थ का टेस्ट लूंगा और फिर लास्ट में फाइनल आपका कंप्लीट सिलेबस का टेस्ट लूंगा। सब कुछ लूंगा, सब कुछ।
तुम्हारा टाइम भी लूँगा, तुम्हारा प्यार भी लूँगा, तुम्हारे सिलेक्शन में हकदारी भी निभाऊँगा। ठीक है? सो पढ़िए ज्यादा से ज्यादा, टाइम वेस्ट मत करिएगा। ये वीडियो देखने के बाद इमीडिएटली, इमीडिएटली ये जो लिंक्स हैं इनको सेव कर लीजिएगा, और मैं ये सारे के सारे लिंक अभी टेलीग्राम पर भी डाल दूँगा, वहाँ पर भी सेव कर लीजिएगा, पिन कर दूँगा उनको, ताकि आप उन, उन लिंक के द्वारा अपने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते रहें। ठीक है जनाब, चलिए, thank you so much, bye bye, take care.